हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। सो आज मैं फिर से एक शॉर्ट Moral Story लेके आई हूँ जिससे आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा और एक नई स्टोरी जानने को मिलेगी। तो चलिए अपनी स्टोरी का टाइटल जानते हैं। तो स्टोरी का टाइटल है स्पार्कल स्पार्कल। स्पार्कल मीन्स होता है चमक, स्पार्कल मीन्स चमक। तो चमक चमक, अब ये चमक चमक क्या स्टोरी है, मीन्स इसमें क्या चमकीला है, क्या चमकदार है, वो तो स्टोरी पढ़ने पर ही पता चलेगा। तो चलिए स्टोरी रीड करते हैं। On a tree in a wild forest lived a huge family of eagles. On पर, अ ट्री एक मीन्स एक पेड़ पर, इन में अ वाइल्ड फॉरेस्ट, वाइल्ड मतलब जंगली, फॉरेस्ट मतलब जंगली जन, जंगल में लिव्ड रहते थे। अ ह्यूज, एक ह्यूज मतलब एक बहुत बड़ी फैमिली, बहुत बड़ा परिवार ऑफ ईगल्स। ईगल मतलब होता है, अ, गरुड़, बाज। ईगल्स मतलब यहाँ पे एस लगा है, मतलब बहुत सारे ईगल्स। तो ईगल्स मतलब बाज, गरुड़। तो बता रहा है कि एक, अ, जंगली जंगल में, अ, एक पेड़ पर एक बहुत बड़ी, अ, ईगल्स की फैमिली रहती थी, मीन्स बाजों की फैमिली रहती थी। ईगल्स मतलब होता है गरुड़ या बाज। They all looked almost similar in their big brown feathers and sharp hook-like beaks. They all, they means वे लोग जो ईगल्स थे, ऑल मतलब दे, वे सभी लुक्ड दिखते थे, ऑलमोस्ट करीब करीब, सिमिलर मतलब एक जैसे ही दिखते थे। इन देयर बिग, इन में देयर उनके, बिग मतलब बड़े, ब्राउन, ब्राउन फेदर्स जो उनका, अ, पंख था ब्राउन कलर का, भूरे कलर का, अ, एंड और शार्प, शार्प मतलब ती-, तीखे, तीव्र, हुक लाइक मीन्स जैसा हुक होता है उस तरह से, बीक मीन्स उनकी चोंच। और जो भी ई-, जितने भी ईगल थे वे लोग करीब करीब एक जैसे ही दिखते थे और उनके, ए, भूरे कलर के पंख थे और उनकी जो बीक थी मतलब बहुत ही शार्प थी, हुक जैसी थी, मतलब जैसा हुक होता है उस तरह से, मतलब नोकीली उनकी चोंच थी। So similar did they look that mothers often started training the children of the other eagles. So similar did, similar मतलब, सिमिलर मतलब एक जैसे दिखते थे वे, मतलब वे जो सारे ईगल्स के बच्चे थे एक जैसे दिखते थे। दे लुक मीन्स वे, वे सभी जो इतने समान दिखते थे, वे इतने समान दिखते थे दैट की म-, उनकी मतलब मदर्स, मदर मतलब उनकी माएँ जो थीं, ईगल्स की जो माएँ थीं, ऑफन, ऑफन मतलब बहुधा, बार बार, हमेशा स्टार्टेड शुरू कर देती थी ट्रेनिंग देना, मतलब उन्हें प्रशि-, प्रशिक्षित करना, पढ़ाना, द चिल्ड्रेन बच्चों को, ऑफ द अदर ईगल्स दूसरे, अ, ईगल्स के बच्चों को वे सिखाने लगती थी। मीन्स ये कह कह रहा है कि वे इतने समान दिखते थे कि उनकी जो माएँ थीं अक्सर दूसरे बाज के बच्चों को प्रशिक्षित करने लगती थी, मीन्स सिखाने लगती थी, क्योंकि उनके सारे उन उन सभी बाजों के ईगल्स के बच्चे एकदम सेम लगते थे, जिससे उनकी माँ भी कंफ्यूज हो जाती थी। This similarity was, however, challenged when a little baby was born. This similarity means यह समानता was थी, however हालांकि challenge, challenge मतलब चुनौती होता है, when जब a little एक छोटा बेबी एक छोटा बच्चा वॉज था बॉर्न मतलब जब एक छोटा बच्चा पैदा हुआ। हालांकि समानता को चुनौती दी गई थी जब एक छोटा बच्चा पैदा हुआ था, क्योंकि बहुत सभी सिमिलर थे, पर आगे एक बच्चा जन्म लिया और उसमें क्या खूबी थी। It was surprisingly shining golden in colour. It means यह वॉज था, सरप्राइजिंगली मीन्स हैरानी की बात थी, मीन्स चौंकाने वाली बात थी, शाइनिंग शाइनिंग मतलब चमकता हुआ, गोल्डन सुनहरे सु, मतलब गोल्डन मतलब सोने के कलर जैसा सुनहरा, इन कलर मीन्स रंग में। और वो जो बच्चा पैदा हुआ था वो कैसे कलर का था, वो मतलब उसका उसका जो कलर था सुनहरा कलर था, मीन्स गोल्डन कलर का था। And as he grew the shine also grew. And और जैसे ही ही ग्रू मीन्स वो बड़ा हुआ, द शाइन जो चमक थी उस ऑल्सो भी ग्रू मीन्स वैसे उसे उसकी चमक भी बढ़ती गई। मीन्स उसका जो बॉडी कलर था गोल्डन कलर का था, जब वो ईगल्स बड़ा होने लगा तो उसकी जो बॉडी की जो चमक थी वो भी बढ़ती गई। ईगल वाज नेम्ड गोल्डी। जो ईगल था, जो गरुड़ का बच्चा था, उसका नाम था गोल्डी, क्योंकि वो गोल्डन कलर का था तो सब उसे गोल्डी बुलाने लगे। Like his colour Goldie liked everything shiny. Like his colour, like मतलब जैसे, जैसा उसका कलर था, जैसा उसका रंग था, मीन्स गोल्डी का जैसा कलर था, गोल्डी, गोल्डी लाइक्ड पसंद करता था, एवरीथिंग मतलब हर चीज़, शाइनी मीन्स वो क्योंकि वो चमकता था इस वजह से उसे हर चमकीली चीज़ पसंद थी। He loved the shining sun rays, the crystal shine on the water and the soft shine of the moon. He loved वह पसंद करता था, द शाइनिंग चमकता, चमकती, चमकता हुआ सनरेज मतलब सनरेज मतलब सूर्य की किरणें, उसे सूर्य की किरणें चमकती हुई सूर्य की किरणें पसंद थीं। The crystal shine on the water और जो पानी जब चमचमाता है, जब उस पर रोशनी पड़ती है तो पानी जिस तरह से चमचमाता है उसे वो पसंद था। एंड और द सॉफ्ट, सॉफ्ट मतलब मुलायम, शाइन ऑफ द मून और जो मून की चमक है, मतलब कि मखमल की तरह मुलायम वाली उसे वो पसंद थी। ए मतलब कि जैसा वो जैसा वो था मीन्स मतलब यहाँ कह रहा है कि जैसा वो ईगल था, गोल्डन जैसा था, उसी तरह उसे सब चमकीली चीज़ ही पसंद आती थी। Every time he saw these things he laughed and said sparkle sparkle. Every time हर समय ही सॉ वह दे ही वह सॉ देखता था दीज थिंग्स उन सभी चीज़ों को ही लाफ्ड वह हंसता था एंड सेड और कहता था स्पार्कल स्पार्कल। स्पार्कल मीन चमक चमक मतलब जो भी चमकीली चीज़ देखता था तो उसको वो मीन्स देख के बहुत ही खुश होता था, हंसता था और मीन्स स्पार्कल स्पार्कल करने लगता था, चमक चमक कहने लगता था, मीन्स चमकीला चमकीला कहने लगता था। One day Goldie saw something shine from afar. एक दिन गोल्डी ने सॉ देखा समथिंग कुछ शाइन चमकता हुआ फ्रॉम मतलब फ्रॉम से अफार मतलब दूर से। जो गोल्डी था उसने एक दिन बहुत दूर एक दिन बहुत दूर से देखा कि कुछ चीज़ चमक रही है। गोल्डी था उसने एक चीज़ देखी मीन्स बहुत दूर से देखी और वो चमक रही थी तो वो उसकी ओर आकर्षित होने लगा मीन्स अट्रैक्ट होने लगा। He quickly flew out of his nest and और rushed to see big sparkle mirrors. He वह क्विकली जल्दी से फ्लू आउट मीन्स उड़ गया ऑफ his nest अपने घोंसले से वो उड़ गया। एंड और रश्ड रश्ड मतलब जोर से मीन्स बहुत जल्दी से टू सी सी मीन्स देखा अ बिग स्पार्कलिंग मिरर उसने क्या देखा? एक बहुत बड़ा चमकता हुआ मिरर देखा, एक शीशा देखा, क्योंकि वो अपने नेस्ट से देख रहा था, अपने घोंसले से देख रहा था, कोई भी, कोई चमकीली चीज़ चमक रही है। और इसी मतलब कि क्योंकि उसे चमकीली चीज़ें पसंद थी तो वो आ, मतलब अपने घर से बहुत जल्दी से निकला उस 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 जो चीज़ थी उसके पास पहुँचने के लिए। और उसने क्या देखा कि एक बहुत बड़ा चमकीला शीशा है। Sparkle sparkle he cried out. Sparkle sparkle चमक चमक चमकीला चमकीला। ही क्राइड आउट वह चिल्लाने लगा क्योंकि वो उसने फिर से चमकीली कोई चीज़ देखी थी और वो खुशी से चमकीली चीज़ को देखकर स्पार्कल स्पार्कल कहकर चिल्लाने लगा। But before he could touch the mirror परंतु बिफोर पहले he could touch the mirror वह मिरर को मतलब शीशे को टच स्पर्श कर सकता। कह रहा है कि जो ईगल था, गोल्डी था, उससे पहले कि वो मिरर को टच करता।
A hunter trapped him in an gold iron cage and carried him away from there. A hunter एक शिकारी, ट्रैप्ड, ट्रैप्ड मतलब फंसा लेना, जाल में फंसा लेना, हिम गोल्डी को, इन में, एन ओल्ड, ओल्ड पुराना, आयरन लोहे का, केज पिंजड़े में। और क्योंकि वो जो गोल्डी था, इससे पहले कि वो शीशा को छूता, अचानक से एक हंटर ने उसे पुराने लोहे के पिंजड़े में फंसा दिया, मीन्स कैद कर लिया। And carried him away from there, carried मतलब, कैरिड मतलब ले जाना, उस पिंजड़े को, अवे फ्रॉम देयर, अवे मतलब दूर, फ्रॉम देयर वहाँ से। और वो जो हंटर, हंटर था, शिकारी था, गोल्डी को कैद कर लिया और कैद करके वहाँ से दूर ले गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि गोल्डी एकदम गोल्डन कलर का था और मीन अच्छा, अच्छा लग रहा, अच्छा लग रहा है। और ये हंटर है और जो कि इस गोल्डी को पिंजरे में कैद कर लिया है। गोल्डी में, गोल्डी हर चीज़ को आ, अच्छी चीज़ समझ के वो आगे बढ़ा, आगे बढ़ा और लेकिन वो कैद हो गया। सो गोल, गोल्डी की एक गलती की वजह से गोल्डी को उस जंगल से दूर जाना पड़ा। तो यहाँ पे ये चीज़ सूट करती है कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती है। कि जो गोल्डी था वो चमक देख के आया था, पर जब वहाँ पहुँचा तो हंटर ने उसे कैद कर लिया और इस वजह से गोल्डी फंस गया। सो आज की स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड सपोर्ट करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.